अलाम वालेकुम वेवर्स वेलकम तो माई चैनल अलाविल फैशन टेलर आज मैं आपको शारा की कटिंग का तरीका सिखाऊँगा इससे पहले भी मैं आपको शारा की कटिंग स्टीचिंग बता चुका हूं लेकिन आप लोगों के डिमाइंड बर दुबारा कटिंग कर रहा कुछ वीवर्स को पहले जहीं गयर समझनार है, और अब मिने कपड़ा ले आ ये बड़ privileged कैसे बमिद आखे हैं, और आपने पहले हैं मैंने कपड़ा एल्येके बमन आखे लिए है और तेन लगा लिए हैंसे मैंने तयान आखे खरता हुआ आ है एक सपर कोने से इसको पकड़ाने है, वो इससे जाएा लाक आए, इसकी नोक असफी नीचसे बढ़ाए, इससे तरह बचा ले। प्राइब को एक्सा कबरा आप एक्सा कब आप पहले ही कर-कर दें ताकि बाद में कटिंग में आपको दंग ना कर रहिए एक कब्रा भाया कर तक बचा लिए मेरी इसकी लेंद्ध तकरीबन 40 इंच है इसे पहले हम ये इसका बैल ने का लैं ठल्टी ठल्टी विंच- पहले यह दर नोक से आपने 11 इंच के तकरीबर कप्रा निकाल ले है 11 इंच के मेरे कप्रा निकाला है तो इस तरह इस चैड़ भी 11 इंच का कप्रा हूँ इसी तरह सेंडर में भी यह यह मेरे बैल्ट का कप्राइट शल्ट अबतीस इंच का कप्राइकर त्यार हो गया इसको स्केल की मजद से निचान नगा ले निचानल कैसा गुलाई में आएगा इसके बाद हमने शिरारे की लेंथ निकालनी है इसको कपड़े तोड़ा से ओपर कर ले इसको कपड़े तोड़ा से ओपर कर ले इसाहरे की मैंने लेंथ निचानल लिए चालीस इंच इसकी लेंथ है इससरह में चालीस इंच का निशान लगा दूँगा चालीस इंच का इस चाहर से निचान लगाना है चालिस इंच का इधर से निशान लग गया। ए इस साइढ पर हलिका हज और आएगा, क्वजुके कपड़ाANyIN होरा रहा堆 पूर मैं बाद मा लगसे का जाल दूँए। शिल्द है कि मतले सारियों उसाथ को बेड़ियोंं कुट करें। कि नीचे से गुलाई इस तरह देदे दूसरे से पर जोड़ आएगा कि अबड़ा मेरे एक्स्ट्रा बचा इस से पर हमने जोड़ डालना जोड़ इसका इस कपड़े का डलेगा जोड़ एक्स्ट्रा हमारे से उतर है अब्ड़ा इस अब दो लगा लें आप जायदा वाली साइड बचाएं जैसे हमने गुलाई की ती ऐसे ही गुलाई कर देंस कि और यह इस तरह शेफ देदे गुलाई में यह हमारा शिरारा तकरीबन कट के तियार हो गए इस तरह शेवा गई है इसके अपर से हमने आसन का निशान लगा लेना है पंदरा इंच का अमने आसन का निशान लगाने है इसका अपन्दरा इंच पर में निशान पूरा कर लिया अपना यहां शिरारा मकंबर कट होगे दो पैंचों में इसका गेर देख लेकितां बड़ा घेर है अगर आपको मेरी वीडियो प्लंद आई हो फिस लाइक करें शेयर करें थैंक यू फर वाचिंग अला बिक्टर है